Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे israel ने फिर से ईरान को अटैक किया और इस बार जो अटैक हुआ इसमें एग्जैक्टली इसका रिजल्ट क्या हुआ है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए क्या ये World War 3 का स्टार्ट है या फिर अगर देखा जाए दुनिया में जो बड़े कंट्रीज है, फॉर एग्जांपल अगर आप Russia को ले लीजिए, China को ले लीजिए या फिर India को ले लीजिए, हर कंट्री का अपने तरफ से एग्जैक्ट क्या रिएक्शन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हम लोगों को पता था कि अक्टूबर के फर्स्ट में ईरान ने israel के ऊपर 100 मिसाइल गिरा था, जिसमें israel का क्लेम था कि israel का कोई भी एक भी कैजुअलिटी नहीं हुआ। ऑन द अदर साइड इतने दिनों बाद israel ने अपने तरफ से ईरान पे अटैक किया और israel के तरफ से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि बहुत, बहुत सारा कैजुअलिटी होगा, मगर अगर देखें ईरान के तरफ से भी अपना स्टेटमेंट आया, israel के तरफ से भी अपना स्टेटमेंट आया। इस बीच में अगर देखें मतलब फर्स्ट अक्टूबर के बाद से पूरा दुनिया जो है वो उम्मीद कर रहा था कि israel कभी भी अटैक कर सकता है। बीच में कुछ पेपर भी लीक हुआ जिसमें कहा गया कि israel का जो अटैक प्लान है वो सब कुछ डिस्कस हुआ। अगर आप चाहे तो चैनल में जाके देख सकते हो, वो वीडियो भी अवेलेबल है। इसके अलावा अभी जब israel ने अपने तरफ से अटैक किया तब दुनिया के जो सारे मीडिया हाउसेस थे हर किसी के तरफ से different type of news spread किया गया। कुछ कुछ मीडिया हाउस ऐसे भी थे जिन लोगों का कहना था कि israel जो है ये जो अटैक है ये कंटिन्यूअस करते जाएगा और जिसके वजह से आगे जाके World War 3 जो है वो शुरू हो जाएगा यही डेट से। ऑन द अदर साइड कुछ कुछ मीडिया हाउस ऐसे भी थे जिन लोगों की तरफ से ये भी बोला गया कि ये जो israel का अटैक है ये आने वाले 12 घंटे तक चलेगा, मगर ये सबको एग्जैक्टली ये सारे जो इन्फॉर्मेशन है ये सबको ब्रेक करते हुए israel के तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आया जिसमें israel ने कहा कि हम लोग का जो अटैक था ईरान के ऊपर वो अभी ख़त्म हो गया है। हम लोग का 140 फाइटर जेट जो इस अटैक पे हम लोग israel से गए थे ईरान में घुस के वहाँ जो अटैक कर रहे थे वो सारे जो जेट है वो वापस आ गए हैं israel के जो बेस है वहाँ बेस कैंप पे। तो इससे एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि ईरान के तरफ से आज के डेट में अगर देखा जाए ईरान का कोई भी मतलब जितना भी उन लोग के डिफेंस सिस्टम हो, चाहे जितना भी उन लोगों के पास एयरफोर्स हो, जो भी है, उन लोग अपने तरफ से israel को कुछ एक खरोच भी नहीं पहुंचा पाया क्योंकि 140 के 140 ही फाइटर जेट israel के तरफ से वापस आ गए थे। On the other side Israel के तरफ से ये भी बोला गया ईरान के जो मिसाइल फैक्ट्री थे, मतलब जहां मिसाइल बन, बनाता था ईरान ने अपने तरफ से, ये कम्प्लीटली israel के अटैक में डिस्ट्रॉय किया गया है। मेनली ईरान का जो कैपिटल है तेहरान, तेहरान के आसपास ज़्यादा अटैक किया गया है, ज़्यादा बॉम्बिंग किया गया है। और एक सर्टेन टाइम के बाद israel के तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि हम लोग का जो अटैक था ये ईरान के ऊपर ये कम्प्लीटली खत्म हो गया है और मेनली जो किया गया है वो है air strike. On the other side Iran के तरफ से भी ऑफिशियल स्टेटमेंट आया जिसमें ईरान ने अपने तरफ से आगे आके बोला कि हम लोग का दो स्टेट जो सोल्जर्स थे ईरान के उन लोग का डेथ हो गया है। इसके अलावा भी बहुत सारे को चोट पहुंचा है, मगर ईरान ने अपने तरफ से एग्जैक्टली ईरान को कितना नुकसान पहुंचा है इस अटैक पे इसको कोई डिटेल्स प्रोवाइड नहीं किया। तो क्वेश्चन जो अराइज होता है कि आगे जाके क्या ईरान फिर से अटैक करेगा। अगर देखें ईरान अपना जो स्टेटमेंट है उसमें ईरान ने अपने तरफ से हिंट दे के रखा है तो ईरान का कहना है एज पर यूएन चार्टर उन लोग के पास अभी ये अधिकार है कि वो लोग आगे जाके अपने तरफ से अपने कंट्री को डिफेंस करे या फिर आगे जाके israel के ऊपर अटैक करे। तो नो डाउट ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज होता है ये अटैक के बाद से, और इस अटैक रिलेटेड जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है एग्जैक्टली ईरान अभी क्या करेगा, दूसरा है US का एग्जैक्टली क्या पोजीशन है, मतलब US अभी क्या सोच रहा है, तीसरा है क्या ये World War 3 का स्टार्टिंग है, और फोर्थ जो क्वेश्चन है country like Russia, China, India, इन लोगों का एग्जैक्ट स्टैंड क्या है। तो एक एक करके सारा क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट, पहला जो क्वेश्चन है ईरान अभी क्या करेगा। ईरान ने जैसे मैंने आपको कहा कि अपने तरफ से स्टेटमेंट भी दे दिया है और उस स्टेटमेंट ने ईरान ने अपने तरफ से हिंट भी दिया है कि एज पर यूएन चार्टर ईरान के पास अभी हक है कि ईरान आगे जाके अपने सेल्फ डिफेंस भी करे, on the other side Iran जाके israel के ऊपर अटैक करे। तो हो सकता है कि ईरान आगे आने वाले कुछ दिनों के अंदर अपने तरफ से अपने आप को फिर से प्रिपेयर करे और आगे जाके israel के ऊपर अटैक करे, क्योंकि हम लोग को अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए, हम लोग को सुनने को मिला था israel के लिए ईरान ने कहा था कि अगर हम लोग चाहे तो हम लोग israel के ऊपर हज़ार मिसाइल्स एक साथ बरसा सकते हैं। ऑन द अदर साइड आज के डेट में देखा गया कि 140 जो फाइटर जेट आया था israel के तरफ से ईरान में, ईरान ने एक भी फाइटर जेट को गिरा नहीं पाया। उन लोगों का जो एयर डिफेंस सिस्टम था या फिर उन लोगों का जो एयरफोर्स था वो लोग कुछ नहीं कर पाए israel का ये सारे फाइटर जेट का। तो जो भी है, हो सकता है कि ईरान कुछ टाइम ले, साथ ही साथ ईरान के साथ जो दे रहा है आज के जो कंट्री ईरान को हेल्प कर रहा है, बैकअप प्रोवाइड करे, उन लोगों के साथ बात करके ईरान अपने तरफ से फिर से अटैक कुछ प्लान करे, मगर वो इंस्टेंट नहीं होगा, उसमें हो सकता है कि ईरान को कुछ दिन टाइम लग जाए। सेकेंड जो क्वेश्चन है एग्जैक्टली US, US का क्या स्टैंड है। US कभी भी नहीं चाहेगा दुनिया में अभी कोई बड़ा वार हो या फिर कोई ऐसा वार हो जो आगे जाके World War 3 में कन्वर्ट हो जाए। क्यों? एक मेन रीजन है US के पास, वो है US का इलेक्शंस। US का इलेक्शंस जब तक नहीं होगा US इस लेवल पे अपने तरफ से कोई स्टेप नहीं लेगा, क्योंकि US चाहेगा कि भाई ये जो वार लाइक सिचुएशन है ये इससे ही चलता रहे, आगे जो कंट्री US के अगेंस्ट में है israel उन लोगों को टारगेट करे, उन लोगों को टारगेट करके वहाँ के जो मेन मतलब जो मेजर दिमाग है वहाँ का उन लोगों को एक एक करके ख़त्म करे। On the other side US कभी भी ये नहीं चाहेगा कि कोई भी कंट्री israel के ऊपर अटैक करे, क्योंकि अगर israel के ऊपर अटैक करे तो israel लगातार जो US और israel के कॉमन एनिमी है जो मारते जा रहा है इतना दिन से, वो जो प्रोसेस है वो बंद हो जाएगा। इसीलिए US चाहेगा कि जब तक इलेक्शन नहीं हो रहा है तब तक ये World War 3 की तरफ ना जाए। On the other side US ये भी चाहता है कि भाई हम लोग के जो दुश्मन है वो एक एक करके ख़त्म होते जाए, और US अपने तरफ से अगर कोई भी israel के ऊपर मतलब अटैक करने का कोशिश कर रहा है तो ऑब्वियसली US israel को प्रोटेक्ट करेगा। साथ ही साथ US अपने तरफ से israel को जो हथियार है वो प्रोवाइड करेगा कि भाई आप लोग जो है आप लोग लड़ते जाओ, क्योंकि एंड ऑफ the day अगर देखा जाए इसमें israel का साथ साथ US का भी प्रॉफिट है, क्योंकि उन लोगों का जो दुश्मन है वो भी खत्म हो रहा है। अब आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे, Russia, China और India का स्टैंड क्या है, एक एक कंट्री करके बताते हैं। पहला है Russia. आज के डेट में अगर हम लोग Russia को देखें तो नो डाउट Russia पहले से ही एंटी US है, आज भी एंटी US है, हो सकता है कि आगे जाके भी एंटी US रहेगा। प्रेजेंटली ब्रिक्स में हम लोग जो देखें Russia अपने तरफ से ऑब्वियसली ब्रिक्स को और भी ज़्यादा मजबूत करे, क्योंकि Russia को नाटो के अगेंस्ट में या फिर वेस्ट के अगेंस्ट में या फिर US के अगेंस्ट में ब्रिक्स को एक साथ खड़ा देखना चा, चाहता है Russia. On the other side अगर देखा जाए Russia में प्रेजेंटली बहुत सारे प्रॉब्लम है। जो मेजर प्रॉब्लम है कि भाई स्विफ्ट से Russia को बाहर कर दिया गया है, जिसके वजह से Russia का जो इकोनॉमी है वो सफ़र कर रहा है। हज़ारों सैंक्शंस Russia के ऊपर डाला गया है, जिसके वजह से Russia का जो ट्रेड है वो नहीं हो रहा है। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो Russia का प्रेजेंट जो कंडीशन है एग्जैक्टली अगर ये स्विफ्ट के ऑल्टरनेट में कोई सिस्टम ग्रो नहीं कर पा रहा है at that point of time, आगे जाके Russia का इकोनॉमी और भी ज़्यादा सफ़र करेगा। प्रेजेंटली इस कंडीशन में Russia अगर World War 3 के तरफ जाता है या फिर कोई भी कंट्री को सपोर्ट करता है, अगर Russia आगे जाता है तो नो डाउट Russia का जो हालत है ये बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगा। ऑन द अदर साइड बहुत ही ईजीली US इसको टैकल कर पाएगा। इसलिए Russia भी एग्जैक्टली US के तरह ही सेम सोच रहा है कि भाई ये जो वार लाइक सिचुएशन है इसमें हम लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होंगे, हम लोग दूसरा कंट्री को बैकअप प्रोवाइड करेंगे, सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, उन लोगों को बोलेंगे कि भाई आप लोग जाओ वेस्ट से लड़ो, एक एक करके लड़ो, तब तक हम लोग एक टाइम लेते हैं, उस टाइम के अंदर अगर हो सकता है कि हम लोग का जो इकोनॉमी का जो मेजर इशू है जैसे कि स्विफ्ट के जैसा कोई सिस्टम हम लोग अगर डेवलप कर सकते हैं तो वो बहुत ही अच्छा है, या फिर कोई और तरीका से हम लोग का जो इकोनॉमी को बूस्ट करना है वो करते। ऑन द अदर साइड ये झगड़ा ख़त्म ना हो या फिर ज़्यादातर कंट्री जो है वो एंटी वेस्ट हो, यही हम लोग को कोशिश करते जाना है और यही कोशिश के वजह से Russia भी अपने तरफ से ईरान को बैकअप प्रोवाइड कर रहा है। इसके अलावा भी अगर हम लोग China को देखें तो प्रेजेंटली China जो है, China चाहता है कि भाई US के साथ वार हो, मगर China अभी ये जो वार है ये इंस्टेंट वार में जाना नहीं चाहता। एक एक करके बताता हूँ। अगर हम लोग इकोनॉमिकली देखें तो नो डाउट US के बाद ही China आता है और China का जो इकोनॉमी है ये काफ़ी बड़ा है। तो China हमेशा चाहेगा कि भाई US का जो इकोनॉमी है ये अगर टूट जाता है या फिर वार में आगे जाके US हार जाता है या फिर वेस्ट हार जाता है at that point of time China दुनिया में सबसे बड़ा सुपर पावर बन जाएगा और यही चाहत China को आगे World War 3 के तरफ ले जाता है। On the other side China का कुछ डर भी है। प्रेजेंटली अगर हम लोग China को देखें, China का इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ये लगभग थम गया है या फिर बहुत ही स्लो हो रहा है। इसके अलावा रियल एस्टेट इशू है, बैंकिंग सेक्टर में भी इशू है और भी China को बहुत सारा प्रॉब्लम है। बहुत सारे कंट्रीज प्रेजेंटली सिर्फ India के साथ एक एग्रीमेंट साइन हो गया है। इसके अलावा भी अगर देखें ताइवान के साथ China का जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हो गया है।
आजू बाजू हर किसी के साथ China पंगा लेके बैठा है। तो China एग्जैक्टली क्या चाहता है? China जो चाहता है एग्जैक्टली Russia भी सेम चाहता है, मगर China चाहता है कि ये पूरा जो World War 3 अगर होता है at that point of time जो कंट्रोल हो China के पास हो। China as second biggest largest economy, China चाहेगा कि भाई ये कंट्रोल हम लोग करें और ये कंट्रोल को हम लोग ऐसे यूज़ करें कि आगे जाके हम लोग को सबसे ज़्यादा फायदा हो और हम लोग उस वक्त US या फिर वेस्ट के अगेंस्ट में एक साथ खड़े होंगे जब वेस्ट कमज़ोर हो। हम लोग को पता है कि US इलेक्शन होगा, अभी अगर वार लाइक सिचुएशन हो जाता है तो उसका इफेक्ट US के इलेक्शन में आएगा। इसीलिए China भी अपने तरफ से ईरान को बैकअप प्रोवाइड करे या फिर जो भी एंटी वेस्ट कंट्री है उन लोगों को भी बैकअप प्रोवाइड करे कि भाई हाँ आप लोग को अगर ये चाहिए हम लोग देते हैं, आप जाओ, अब israel को छोड़ो मत। On the other side US को अच्छी तरह से पता है कि जब इलेक्शन सामने आता है तब ऐसा बहुत सारा प्रॉब्लम जो बाहरी देश में प्रॉब्लम है वो US के सामने साथ साथ आ जाता है। इसलिए US चाह रहा है कि भाई ये जो वार लाइक सिचुएशन है इसको जितना स्मूथली हैंडल किया जाए वैसे ही मतलब चलता रहे, मगर हम लोग स्मूथली हैंडल करते हैं, US इसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व ना हो। On the other side China को पता है कि इस टाइम में China अगर ज़्यादा मतलब हलचल मचा सकता है तो उसका इफेक्ट US इलेक्शन में आएगा, इसलिए China कोशिश कर रहा है। मगर China अभी प्रेजेंट जो सिचुएशन है इस टाइम में China के पास बहुत सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स है, एक एक करके China अपना जो प्रॉब्लम है हो सकता है कि रिजॉल्व कर रहा है या फिर Russia का भी प्रेशर है, इसके वजह से India से China ने एग्रीमेंट किया, मगर China अभी World War 3 के तरफ जाने के लिए तैयार नहीं है। इसके लिए China जो है, China धीरे धीरे और भी एंटी वेस्ट जो इमोशन है ये और भी कंट्रीज़ में ग्रो करने का कोशिश कर रहा है। अगर देखा जाए China बहुत सारे कंट्रीज़ को लोन देके या फिर उन लोगों के वहाँ बिजनेस करेगा ये बोल के कंट्री में घुसा है, फिर वहाँ अगर लोन नहीं दे पाए तो China वहाँ अपना जो मिलिट्री बेस है वो इस्टेब्लिश किया है। China बहुत प्लानिंग के साथ अपने तरफ से जो एंटी US इमोशन है वो दुनिया में और भी फैलाने का कोशिश कर रहा है। अब आते हैं हमारे भारत पे। एग्जैक्टली हम लोग का जो मेन सोच है वो हमेशा सेम है कि भाई नेशनल इंटरेस्ट। India का ऐसा कुछ नहीं है। आज के डेट में अगर आप देखें India का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है US के साथ। छोटा मोटा जो है US हमेशा अपना जो चंटू वंटू को लेके घुमाता है, कभी कनाडा को बोल देता है कि ये करो, कभी इसको बोल देता है, वो तो हमेशा चलता ही रहेगा क्योंकि भाई वो सुपर पावर है। अगर वो सबसे ऊपर में रहेगा, उसका इकोनॉमी सबसे बड़ा रहेगा तो नो डाउट वो अपना जो छड़ी है वो घुमाता रहेगा। मगर India हमेशा उसको मतलब एक्टिवली वो जो बोलते हैं वो सुनता नहीं है। India अपने तरफ से इसको डील करता है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें बहुत बार India के ऊपर बहुत सारा धमकी भी आ गया है कि भाई जैसे कि अगर आप लोग Russia से क्रूड ऑयल खरीदोगे तो हम लोग जाके वहाँ आपके ऊपर सैंक्शंस डाल देंगे, India ने नहीं सुना। आप अगर Russia में जाते हो तो ये होगा वो होगा, तो बहुत सारा कुछ US करता ही रहता है। मगर मेजर जो बात है आज के डेट में India अपने तरफ से वेस्ट और साथ ही साथ जो एंटी वेस्ट है मतलब Russia China इन लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा बैलेंस बना के चल रहा है। साथ ही साथ इंडियन इकोनॉमी का जो ग्रोथ है वो भी हो रहा है। India कभी भी नहीं चाहता है कि दुनिया में किसी के साथ किसी का वार हो, क्योंकि अगर वार स्टार्ट होता है at that point of time no doubt ये हर कंट्री के ऊपर इफेक्ट करेगा। आज के डेट में जो लास्ट अटैक किया israel ने ईरान के ऊपर, अगर ऑयल फैसिलिटीज के ऊपर वो अटैक होता तो नो डाउट दुनिया में जो ऑयल प्राइस है वो बढ़ जाता।
ऑब्वियसली डिफरेंट जो कंट्री का ग्रोथ होता है वो कंट्री का ग्रोथ भी घट जाता है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें इन्फ्लेशन, साथ ही साथ बेरोजगारी, ये सब बढ़ता रहता है। तो इसीलिए India नहीं चाहता कि भाई वार हो। India को अपना क्लीन एंड क्लियर समझे कि भाई अपना जो नेशनल इंटरेस्ट है उससे काम रखो। अगर कोई कंट्री आपके साथ मिलकर अच्छा कुछ करता है तो ऑब्वियसली उसके साथ हेल्प करो। अगर कोई कंट्री आपको जोर ज़बरदस्ती कुछ करने को बोले तो उसको समझा दो कि भाई हम लोग भी आज के डेट में वर्ल्ड में थोड़ा सा आगे चल गए हैं, तो आप लोग ऐसे हम लोग के ऊपर जोर नहीं कर सकते हो। हाँ, प्यार से रिक्वेस्ट कर सकते हो तो हम लोग सोच सकते हैं, मगर बहुत जोर ज़बरदस्ती बोलोगे कि, कि ये करना है वो करना है, आपने इसको मरवा दिया, इसके लिए आप लोगों को आपके कंट्री का जो मतलब गवर्नमेंट है वो कनेक्टेड है, तो ये सब बोलने से कुछ नहीं होगा। ये सब हवाबाजी बंद करो, काम से काम रखो। तो नो डाउट यही अभी स्टैंड है इन सारे कंट्रीज का regarding the Israel and Iran war. और मुझे नहीं लगता है कि आगे जाके ये जो वार है ये बहुत ज़्यादा खींचेगा। हो सकता है कि ईरान ने अपने तरफ से फिर से कुछ मिसाइल अरेंज करेगा और israel के ऊपर फेंकेगा, फिर israel अपनी तरफ से जवाब लेगा। लाइक ये जो वार है ना एग्जैक्टली ईएमआई पे चल रहा है। ये वार एग्जैक्टली पूरा कंटिन्यूअसली पूरा पेमेंट नहीं हुआ, लग रहा है कि कुछ पेमेंट मिल रहा है फिर वार कर रहा है, फिर बैठ जा रहा है, फिर से जा रहा है, तो ऐसे ही ये वार चलता जाएगा क्योंकि अभी US इलेक्शन नहीं हुआ। US इलेक्शन हो जाने के बाद डिपेंड करता है कि US में कौन प्रेसिडेंट आता है, फिर ये वार एक नया स्टेप ले सकता है, क्योंकि US के तरफ से अगर आगे जाके कुछ अग्रेशन शो किया गया एट दैट पॉइंट हो सकता है कि Russia और China भी आगे आके ईरान या फिर ऐसे जो भी कंट्रीज उस टाइम में israel अटैक करेगा उसको सपोर्ट करे और उसके लिए आगे आके वार में कनेक्टेड हो। मगर बिफोर द इलेक्शन ये जो स्टेप है ये ऐसे ही चलता जाएगा और हम लोग को ये ऐसे ही देखने को मिलेगा। तो आपका एग्जैक्टली क्या सोच है इस टॉपिक में, आपको क्या लगता है एग्जैक्टली ये World War 3 क्या अभी स्टार्ट होगा या फिर ये स्टार्ट होने में अभी भी कुछ साल बाकी है? No doubt World War 3 कभी ना कभी तो होगा। आपको क्या लगता है कि ये जो पॉइंट है, मतलब अभी जो हम लोग देख रहे हैं कि दुनिया में डिफरेंट लोकेशन में डिफरेंट वार चल रहा है, क्या ये World War 3 को स्टार्ट कर सकते हैं? प्लीज़ कमेंट कीजिए। कमेंट करने से एग्जैक्टली क्या होता है, आपका जो सोच है, ये बहुत सारे जो कमेंट्स पढ़ते हैं, सिर्फ मैं नहीं, मेरे को छोड़कर भी जो कमेंट्स पढ़ते हैं, जो वीडियो देखते हैं, बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स है जो लोग कमेंट पढ़ते हैं कि एग्जैक्टली कौन क्या सोच रहा है, उन लोगों को पता चलता है। आपका सोच अगर सबको पता चलेगा तो ये बहुत ही बढ़िया बात है। इसके अलावा भी अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखना है तो मेरे चैनल में बहुत सारे वीडियोस है। फॉर एग्जांपल अगर आप चाहे तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जा सकते हैं। डिफरेंट इंटरेस्टिंग वीडियो में से जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है, आपके जो करीबी है, उनके साथ वो वीडियो शेयर कीजिए। इससे क्या होता है, आपका जो सोच है, आपको क्या वीडियो देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।